Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, नेक्स्ट कुछ वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे myth versus reality of rhinoplasty surgery. दोस्तों, हम देखने को ये मिलता है कि जब पेशेंट आते हैं राइनोप्लास्टी सर्जरी के लिए, नोज सर्जरी के लिए, उनके दिमाग में बहुत सारे मिथ हैं जिनको क्लियर करने के लिए आज हम डिस्कस करेंगे। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना एंड बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस की आपको जानकारी मिलती रहे। दोस्तों, आज हम जानेंगे क्या राइनोप्लास्टी की आइडियली एज है, किस एज पे राइनोप्लास्टी कर सकते हैं। अ, दोस्तों, मिथ ये है कि राइनोप्लास्टी जो है वो 18 या 20 साल के बाद ही हो सकता है। नहीं दोस्तों, राइनोप्लास्टी की एज के मायने में हम ऐसे समझ सकते हैं कि राइनोप्लास्टी अगर किसी पेशेंट्स को नोज ब्लॉक है, I think, क्योंकि जब जो नोज का जो फंक्शन है, एक है नोज को ब्रीदिंग आना और दूसरा है अपने को जो है कॉस्मेटिक लुक का आना। अगर किसी पेशेंट का, जैसे पीडियाट्रिक एज के अंदर बच्चों में अगर एब्सोल्यूट नोज ब्लॉक है, जो नोज की जो विकृति है उसके कारण उसको ब्रीदिंग नहीं आ रहा, ऐसे केसेस के अंदर जो है उसकी, अ, जो फंक्शनल जो नोज ब्लॉकेज है उसको करेक्शन करने के लिए पीडियाट्रिक राइनोप्लास्टी 8, 7 या 9 साल पे भी कर सकते हैं, जिसको हम पीडियाट्रिक राइनोप्लास्टी कहते हैं। दोस्तों, अगर जो आपकी नोज़ की विकृति है उसके कारण उस पेशेंट को फंक्शनली प्रॉब्लम इतना नहीं है तो उसको जो है हम, अ, डिले कर सकते हैं। उसमें जो है गर्ल्स में जो है अमूमन जो है फर्स्ट उसके जो पीरियड्स स्टार्ट होते हैं 14-15 साल पे एंड करीब 16 साल के आसपास जो है वो लड़कों में, बॉयज़ में राइनोप्लास्टी कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा जो एक्सट्रीम एज है, लोगों में ये होता है कि बहुत बार कोई 45 साल का आदमी है, उसके दिमाग में ये है कि अब मेरे को जो है इस उम्र में राइनोप्लास्टी नहीं होगी। ऐसा नहीं है दोस्तों, आप 55 साल पे भी राइनोप्लास्टी करा सकते हैं, आप 60 साल पे भी राइनोप्लास्टी करा सकते हैं। यस, कुछ लिमिटेशंस हैं जो राइनोप्लास्टी की जो एज के साथ होती हैं। बहुत बार हमें कोई ग्राफ्ट की ज़रूरत अगर होती है तो जैसे रिब कार्टिलेज का कोई ग्राफ्ट लेते हैं तो उसमें ऑसिफिकेशंस हो जाता है। बाकी आप जो है पीडियाट्रिक एज में भी राइनोप्लास्टी होती है, अडल्ट में भी होती है एंड जो है वो 40 से 50 साल पे भी आराम से राइनोप्लास्टी करा सकते हैं। सो, दोस्तों, दिमाग से ये भ्रम निकाल देना चाहिए कि राइनोप्लास्टी जो है वो एक सर्टेन 17 साल पे ही हो सकती है। इसकी जो है एज लिमिट जो है बहुत बच्चों में भी कर सकते हैं, अडल्ट में भी कर सकते हैं, ओल्ड एज में भी अगर उसकी नोज़ की विकृति है उसको कॉस्मेटिक और फंक्शनली करेक्ट करने के लिए कर सकते हैं। So I hope this information is useful for you. You can, uh, share this information to your friends, family and colleagues just to create the awareness about the, Rhinoplasty किस एज में हम करा सकते हैं। जाते जाते जो है वो इस बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।